Hello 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 guys welcome to another story time video अब तुम में से बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि एक सेकंड एक और storytime वीडियो तूने जो आज से तीन महीने पहले storytime वीडियो डाली थी, उसमें तूने बोल दिया था कि वो तेरे चैनल की शायद लास्ट storytime वीडियो होने वाली है। तो अब ये नई वीडियो कैसे? मैंने पिछले चार साल में चालीस से ज़्यादा storytime वीडियोस बना के मेरी ज़िंदगी के जितने भी अच्छे अच्छे इंसिडेंट हुए हैं, मैंने ऑलरेडी सारे तुम्हें सुना दिया। बट डज दैट मीन मैं अपने चैनल की सबसे पॉपुलर सीरीज़ को बंद कर दूँगा?
नहीं।
तो अब से जब जब मेरे पास मेरी खुद की इंटरेस्टिंग stories नहीं होंगी, मैं सुनाने वाला हूँ तुम लोगों की stories जी हाँ नेक्स्ट storytime वीडियो तुम्हारे ऊपर हो सकती है एंड तुम खुद भी हो सकते हो उस वीडियो में।
कैसा?
कैसे वो मैं बताऊँगा तुम्हें वीडियो के एंड में, वरना तुम वीडियो देखोगे नहीं। इसी बात पे इंट्रो लगाओ भाई।
तो ये बात है उस जमाने की।
बदल लो भाई बदल लो। तीन साल हो गए अब तो इंट्रो बदल लो।
नहीं।
Story time. तो आज की वीडियो जिनके बारे में है, वो नहीं चाहती कि हम उनका रियल नाम अपनी वीडियो में लें, इसलिए हम उनको बुलाने वाले हैं चुम्मी। मुझे नहीं पता चुम्मी क्यों, पूछना भी मत क्यों, बस चुम्मी मेरे दिमाग में आया तो चुम्मी। तो ये बात स्टार्ट होती है चुम्मी की ट्वेल्थ खत्म होने के बाद। चुम्मी की ट्वेल्थ में 95 परसेंटेज थी which was very high but Chummi का इंटरेस्ट फ़ैशन डिज़ाइनिंग में था, इसलिए उन्होंने फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स ले लिया। लेकिन ये बात उनके पेरेंट्स को बिल्कुल नहीं पसंद थी, क्योंकि वही स्टीरियोटिपिकल माइंडसेट इंजीनियरिंग या फिर medical बस यही दो फील्ड्स है, इसके अलावा तीसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। बट चुम्मी का इंटरेस्ट फ़ैशन में था तो उन्होंने अपनी पेरेंट्स की ना सुन के फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स परस्यू करा। लेकिन छह महीने फ़ैशन डिज़ाइनिंग करने के बाद उनको फ़ैशन डिज़ाइनिंग क्विट करना पड़ा, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा फ़ील्ड वर्क होने लग गया था एंड उनको हार्ट में एक प्रॉब्लम थी, जिस वजह से वो इतना फ़ील्ड वर्क नहीं कर पा रही थी एंड अनफॉर्चुनेटली उनको अपना फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स छोड़ना पड़ा। तो इस तरीके से चुम्मी का पूरा ईयर वेस्ट हो गया, क्योंकि उनको ड्रॉप लेना पड़ा एंड अब उनके पेरेंट्स जिद पे आ चुके थे कि अब उनको medical ही करनी पड़ेगी। तो छह महीने के बाद जब नया सेशन स्टार्ट हुआ तो चुम्मी पटना से Delhi आ गई medical की तैयारी करने। एंड नेक्स्ट एक साल तक अकॉर्डिंग टू चुम्मी Delhi के किसी बहुत ही वाहियात से गर्ल्स हॉस्टल में रहते हुए उन्होंने medical की तैयारी करी। अब इस हॉस्टल में शुक्ला जी नाम की एक वार्डन थी जो कि हिटलर से कम नहीं थी। हर लड़की की ज़िंदगी में क्या चल रहा है शुक्ला जी को जानना ज़रूरी है। शुक्ला जी का खुद का बचपन का प्यार अधूरा रह गया, इसलिए किसी और लड़की को बॉयफ्रेंड किसी को फ़ोन पे बात करते हुए देख लेती है तो उनके पेरेंट्स को फ़ोन मिला देती है।
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
मतलब उनके रहते हुए तुम अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं हो सकते। ऊपर से खाना बहुत वाहियात था हॉस्टल का। इन टोटल बहुत ही वाहियात एक्सपीरियंस था। बिल्कुल वॉर के किसी कैदी को जैसी ट्रीटमेंट मिलती है वैसी ट्रीटमेंट मिलती थी यहाँ पे। लेकिन इसके बावजूद भी चुम्मी ने medical की तैयारी करी। एंड फास्ट फॉरवर्ड एक साल के बाद वो दिन आया जब वो अपना medical का एग्ज़ाम देने जा रही थी। अब ऑलरेडी चुम्मी का दो साल का ड्रॉप हो चुका था। पहला जब उन्होंने फ़ैशन डिज़ाइनिंग वाला कोर्स छोड़ा एंड दूसरा ये प्रिपरेशन जो medical की करी तो दो साल के ड्रॉप के बाद अब वो फाइनली पेपर देने जाती हैं। And sadly for her paper इतना अच्छा नहीं होता उनका। उन्होंने जितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने काफ़ी अच्छा स्कोर करा, लेकिन स्पीड कम स्पीड होने की वजह से वो ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं कर पाती और NEET में तीन घंटे में तुम्हें 180 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। तो उनका स्कोर वाज Decent but not good enough to get a good college and family इतनी वेल टू डू नहीं थी कि वो एक प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस अफोर्ड कर पाए। सो अनफॉर्चुनेटली उनको एक बार फिर से ड्रॉप लेना पड़ा। दो बार वो ऑलरेडी ड्रॉप कर चुकी थी एंड अब थर्ड ईयर उनका फिर से ड्रॉप हो रहा था। एंड सबसे सैड पार्ट पता क्या था? पेरेंट्स अभी भी जिद पे अड़े हुए थे कि medical ही करना है। चुम्मी कभी भी डॉक्टर बनना ही नहीं चाहती थी। फ़ैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स छोड़ने के बाद सिर्फ़ अपने पापा को खुश करने के लिए उन्होंने NEET की तैयारी करी, जिसमें ऑब्वियसली वो अच्छा स्कोर नहीं कर पाई क्योंकि इंटरेस्ट ही नहीं था उस फ़ील्ड में तो कैसे अच्छा परफॉर्म कर लेती। अपने मन को मार के पापा की खुशी के लिए एक बार ट्राई करा। नहीं हुआ बट पापा अभी भी पीछे पड़े हैं कि नहीं, NEET की तैयारी करो, डॉक्टर ही बनना है, डॉक्टर का रुतबा होगा, वो पड़ोसी के बेटे का उस कॉलेज में हो गया, फलाने के बेटे का उस कॉलेज में हो गया, एंड रोज रोज के वही ताने कि तुमने अच्छे से तैयारी नहीं करी होगी, तभी नहीं हुआ। वो एक student के लिए कितना डीमोटिवेटिंग हो रहा होगा। एंड उसके ऊपर से दो साल का ड्रॉप ऑलरेडी हो चुका है एंड पिछले डेढ़ साल से जिस medical की किताबों को तुम रट रहे हो, अब एक बार फिर से ड्रॉप करके वही बुक्स को फिर से पढ़ना बहुत ही ज़्यादा डिमोटिवेटिंग हो गया था उनके लिए एंड वो डिप्रेशन में थी। उन्होंने अपने पापा से भी बात करी कि वो medical नहीं करना चाहती थी बट पापा ने तो जैसे डंडा ही कर दिया था कि medical ही करनी है और कुछ नहीं करना। तब चुम्मी ने डिसाइड करा कि उनको medical नहीं करनी है एंड उनको मास कम्युनिकेशन का कोर्स जो है वो इंटरेस्टिंग लगा। सो she decided कि वो उस कोर्स को परस्यू करेंगी बट उनके पेरेंट्स के सर पे तो medical medical डॉक्टर डॉक्टर का फितूर चढ़ा हुआ है तो उनकी सपोर्ट तो उनको नहीं मिलने वाली। तो जो भी करना है चुम्मी को अब छुप छुप के अपने पेरेंट्स से करना पड़ेगा। तो चुम्मी ने क्या करा, उन्होंने अमेजन से जितनी भी बुक्स उनको मास कम्युनिकेशन की तैयारी के लिए चाहिए थी वो सब मंगवा ली और अपने पापा के सामने वो बिल्कुल ऐसे प्रिटेंड करती थी कि वो medical ही पढ़ रही है, लेकिन अपनी medical की बुक्स के नीचे उन्होंने अपनी मास कम्युनिकेशन की किताबें छुपा रखी होती थी। जैसे ही पापा जाते थे medical की किताब साइड एंड मास कम्युनिकेशन की किताब ऊपर, एंड अगले एक साल तक एक साल तक चुम्मी इसी तरीके से छुप छुप के अपने पेरेंट्स से मास कम्युनिकेशन की तैयारी करती रही। एक साल निकल गया एंड एग्जामिनेशन की डेट्स वगैरह आ गई, पर चुम्मी की किस्मत इतनी ज़्यादा बुरी कि जिस दिन मास कम्युनिकेशन का पेपर होना था उनका सेम डे पे NEET का एग्ज़ाम सेम टाइम पे, मतलब किसी की किस्मत कितनी ही ज़्यादा बुरी हो सकती है, बट चुम्मी की थी। एंड चुम्मी का medical का एग्जामिनेशन सेंटर पटना में ही था एंड मास कम्युनिकेशन का एग्जामिनेशन सेंटर उनका लखनऊ में था। तो चुम्मी ने अपने पेरेंट्स को एक फेक एडमिट कार्ड बना के ये कन्विंस कर लिया कि दोनों एग्ज़ाम लखनऊ में होने वाले हैं, एक दिन में और एक शाम में। और उसने अपने पेरेंट्स को बस ये बोल दिया कि मास कम्युनिकेशन का एग्ज़ाम तो वो सिर्फ़ एक बैकअप ऑप्शन के लिए रख रही है, बाकी फोकस तो मेरा medical पे ही है। तो पेरेंट्स भी खुश थे। पर अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि पेपर दिलवाने तो साथ में लखनऊ पापा ही जाएँगे ना, तब क्या होगा? क्योंकि एडमिट कार्ड तो नकली है, सच में थोड़ी ना लखनऊ के किसी सेंटर में medical का एग्जाम चल रहा होगा जहां पे चुम्मी जाके medical का पेपर दे देगी। एंड अभी तक चुम्मी ने ये जो कुछ भी करा है ये इसलिए करा है ताकि अपने पेरेंट्स को डिसअपॉइंट किए बिना वो अपने ड्रीम्स को अचीव कर सके, बिना उसके पेरेंट्स को ये फील करवाए कि उसने कोशिश भी नहीं करी medical की। चुम्मी की किस्मत अभी तक तो काफी बुरी रही थी एंड भगवान ने भी कुछ खास सपोर्ट करा नहीं था, लेकिन लास्ट मोमेंट पे चुम्मी की किस्मत चमकी। चुम्मी के पापा को कुछ अर्जेंट वर्क आ गया जिसकी वजह से उनका ट्रिप कैंसिल हो गया एंड चुम्मी का कजन उसके साथ गया उसको लखनऊ एग्जाम दिलवाने। लखनऊ में सुबह 11 बजे चुम्मी ने अपना मास कम्युनिकेशन का एग्जाम दे दिया। इसके बाद चुम्मी और उसका कजन गए दूसरे एग्जामिनेशन सेंटर पे, जो कि एक फेक एग्जामिनेशन सेंटर चुम्मी ने ऑनलाइन निकाल के लिखा था उस एडमिट कार्ड पे, एंड वहां पे कोई भी नहीं था। ऑब्वियसली भाई वो एक्चुअल एग्जामिनेशन सेंटर नहीं था, वहां पे कोई भी नहीं था। तो चुम्मी का कजन कंफ्यूजन में चला गया कि अरे ये तो एग्जामिनेशन सेंटर था, यहाँ पे तो कोई है ही नहीं। एंड चुम्मी वाज लाइक हाँ यहाँ तो पेपर होना चाहिए था, यहाँ पे कोई है ही नहीं, चलो कोई नहीं वापस चलते हैं, नेवर माइंड। अब सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट, चुम्मी के कजन को क्या लगा कि चुम्मी ने जो सुबह एग्जाम दिया था वो medical का था एंड जो शाम में वो एग्जाम देने आई थी वो मास कम्युनिकेशन का था। तो अकॉर्डिंग टू हर कजन उसने medical का एग्जाम तो दे दिया है पर मास कम्युनिकेशन वाला उसका नहीं हुआ। चुम्मी की किस्मत दूसरी बार चमक गई, तो उसने अपने कजन को बड़े प्यार से बोला कि भैया आप ना पापा को मत बताना कि मास कॉम वाला एग्जाम नहीं दिया है, वरना वो बेचारे सोचेंगे कि एवी एप्लीकेशन फॉर्म पे पैसे वेस्ट हो गए हैं। <laughs> उसका कजन भी चिल था, वो भी मान गया एंड सब कुछ एकदम सॉर्ट हो गया। चुम्मी वापस अपने घर आ गई। तीन महीने बाद रिजल्ट आया, medical का रिजल्ट आया एंड ऑब्वियसली medical का पेपर नहीं दिया था, तो चुम्मी ने <laughs> अब अपना रिजल्ट भी फेक करके अपने पेरेंट्स को दिखा दिया कि एक लाख रैंक आई है। तो ऑब्वियसली एक लाख रैंक पे तो कोई भी कॉलेज नहीं मिलने वाला NEET में। एंड उसके बाद उनका मास कम्युनिकेशन का रिजल्ट आया जिसमें चुम्मी ने टॉप मारा, all over India rank 23 आई चुम्मी की एंड उसको उसके पसंद के कॉलेज में एडमिशन भी मिल गई। एंड अभी तीन साल हो चुके हैं, उसके पेरेंट्स को आज तक ये बात नहीं पता कि उसने कभी medical की तैयारी करी नहीं थी। उनको डिसअपॉइंट किए बिना चुम्मी ने अपने खुद के ड्रीम्स को भी अचीव कर दिया एंड आज उसके पेरेंट्स भी खुश है क्योंकि चुम्मी इज नाउ वर्किंग, वो अर्न भी कर रही है, लेकिन फिर भी अपने पेरेंट्स को दुखी नहीं करना चाहती थी वो, इसीलिए चुम्मी ने इस वीडियो में अपना नाम बताने से मेरे को मना करा। ऑनेस्टली गाइस, जब मैंने ये स्टोरी पढ़ी थी ना, आई वाज सो इंस्पायर्ड कि यार अपने ड्रीम्स को अचीव करने के लिए कोई किस लेवल तक जा सकता है। मतलब बहुत आसान है ये बोल देना कि यार मेरी तो जिंदगी में कुछ सही नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, but to fight for your dreams, वो भी इतनी कम एज पे अपने पेरेंट्स को दुखी किए बिना, उनको भी खुश रखते हुए, I think that is commendable. ये स्टोरी एक बहुत ही अच्छा You know message भी थी और बहुत अच्छा इंस्पिरेशन भी दे सकती है आप सभी को।
ए असली अकाउंट से आ रहे संदीप महेश्वरी।
एंड अभी आते हैं इस बात पे कि how you could be responsible for the next story time video and आप खुद भी आ सकते हो उस वीडियो में। कैसे? अभी ये वीडियो लाइव जब होगी तब मैं एक कम्युनिटी पोस्ट डाल दूंगा, वहां पे आप लोगों ने अपनी stories शेयर करनी है एंड एंड में आपने अपना instagram का हैंडल भी लिख देना है, ठीक है। उसके बाद मैं आपकी stories पढ़ूंगा एंड इफ आई थिंक आपकी स्टोरी इंटरेस्टिंग इनफ है अगली वीडियो बनाने के लिए तो I will contact you on Instagram and उसके बाद you know we'll do a personal interview type thing, वो बात की बातें हैं। सो या कम्युनिटी पोस्ट में अपनी स्टोरी शेयर कर देना एंड instagram पे मेरे को फॉलो भी कर लेना, बहुत बेशर्म हूं मैं, instagram का सस्ता शाउट आउट भी हो गया। Anyways, I hope you guys enjoyed this video. I definitely did. Make sure to like it and I will be back with another video, more story time videos. Thanks for watching.
Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody.